सो हे गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करेंगे Indian Navy Agniveer की भर्ती के बारे में। एसएसआर और एमआर की नई भर्ती आपके लिए आ चुकी है, नोटिफिकेशन आउट हो गया है। तो आज हम जानेंगे दोस्तों इस बार क्या-क्या परिवर्तन हमें देखने को मिला है और आपका एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है, नया सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, सभी जानकारी देंगे स्टेप बाय स्टेप। तो आप इंडियन नेवी की भर्ती में अप्लाई करोगे तो आज का वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अंत तक आप इस वीडियो को देखिए। अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और पल पल की जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना। तो नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, सेकंड 2024 वाला बैच रहने वाला है। और ये जो भर्ती आई है दोस्तों अग्निपथ के तहत ये भर्ती आई है, चार साल की भर्ती होने वाली है अग्निवीर एसएसआर और अग्निवीर एमआर की, ठीक है। तो हम आपको बता देते हैं पहले आपकी एलिजिबिलिटी और आपका एज लिमिट, उसके बाद हम आपको बताएंगे इस बार दोस्तों एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है और नया सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप सभी जानकारी हम आपको देंगे दोस्तों। आप अनमेरिड होने चाहिए, मेल या फीमेल वो दोनों अप्लाई कर पाएंगे इन भर्ती के लिए, चाहे आप एमआर के लिए अप्लाई करो या एसएसआर के लिए अप्लाई करो। टेन प्लस टू पास होने चाहिए दोस्तों। यदि आप दसवीं पास हैं तो नेवी एमआर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, बारहवीं पास हैं तो दोस्तों आप एसएसआर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। हम आपको बता दें दोस्तों, यदि आप दसवीं पास हैं, भारत के किसी भी राज्य से आते हैं तो आप नेवी एमआर के लिए योग्य हैं, अप्लाई कर पाओगे। और दसवीं क्लास में आपकी पचास परसेंटेज होना चाहिए मिनिमम, ठीक। और यदि आप एसएसआर में अप्लाई करोगे तो आप टेन प्लस टू पास होने चाहिए, बारहवीं पास होने चाहिए, आप यहीं वाले बच्चे अप्लाई नहीं कर सकते, कंप्लीट आपका होना चाहिए। और यदि आपने इसी बार दोस्तों ट्वेल्थ पास किए और आपका दोस्तों रिजल्ट आ चुका, मार्कशीट आपकी आई नहीं है, आप भी अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। इस बार परिवर्तन हमें देखने को मिला है। और बारहवीं क्लास में मैथ और फिजिक्स सब्जेक्ट होना चाहिए, तभी आप अग्निवीर एसएसआर के लिए अप्लाई कर सकते हो। इतनी बात आप क्लियर समझ चुके हो। साइंस सब्जेक्ट होना चाहिए दोस्तों एसएसआर में अप्लाई करने के लिए, और एमआर में अप्लाई करने के लिए केवल दसवीं पास आप होने चाहिए पचास परसेंट के साथ, और बारहवीं क्लास में आपका पचास परसेंटेज होना चाहिए मैथ और फिजिक्स सब्जेक्ट में, ठीक है। अब आगे बात कर लेते हैं दोस्तों, आपका हाइट होना चाहिए एक सत्तावन सेंटीमीटर। यदि आप मेल हैं तो आपका हाइट एक सत्तावन सेंटीमीटर होना चाहिए, फीमेल हैं तो आपका भी हाइट एक सत्तावन सेंटीमीटर होना चाहिए। बहुत दोनों का दोस्तों हाइट एक सत्तावन सेंटीमीटर होना चाहिए, क्योंकि हम आपको बता दें इस बार ये बड़ा परिवर्तन हमें देखने को मिला है और चेंजेस हो चुका है, बड़ा बदलाव हो चुका है। पिछली बार दोस्तों इंडियन नेवी की जो भर्ती आई थी उसमें फीमेल की जो हाइट मांगी थी एक बावन सेंटीमीटर मांगी थी, लेकिन इस बार दोस्तों फीमेल की जो हाइट मांगी है एक सत्तावन सेंटीमीटर मांगी है और मेल की भी एक सत्तावन सेंटीमीटर होना चाहिए। दोनों का हाइट दोस्तों एक सत्तावन सेंटीमीटर मांगा है, ठीक है। इतना आपका हाइट होना चाहिए तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। तेरह मई से दोस्तों ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। पाँच सौ पचास रुपये रजिस्ट्रेशन फॉर्म की फ़ीस है, विद अठारह परसेंट जी एस टी आपको पे करना होगा, ठीक है। पाँच सौ पचास रुपये आपको दोस्तों ऑनलाइन पे करना होगा, उसके साथ साथ दोस्तों जीएसटी आपको पे करना होगा अठारह परसेंट।
इतनी बात आप समझ चुके हो, ठीक है। तो तेरह तारीख से, तेरह मई से दोस्तों और आप अप्लाई कर पाएंगे। इसकी लास्ट डेट, अंतिम तिथि दोस्तों सत्ताईस मई रहने वाली है। एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए और किस प्रकार अप्लाई करना होगा, हम आपके लिए वीडियो बना देंगे। बस आप चैनल पर ऐसे ही बने रहना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना, ठीक है। अब आगे बात कर लेते हैं दोस्तों हम आपके एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में। इस बार दोस्तों आपका एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहने वाला है हम आपको क्लियर समझा दें। पहला दोस्तों आपका फर्स्ट रिटन एग्ज़ाम होने वाला है, जिसे हम कहेंगे स्टेज वन एग्ज़ाम, ठीक है। स्टेज वन एग्ज़ाम में क्या क्या आएगा क्या नहीं हम आपको बताएं। दोस्तों यदि आप नेवी एमआर के लिए अप्लाई करोगे, अग्निवीर एमआर में अप्लाई करोगे तो आपका एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहेगा दोस्तों। पच्चीस नंबर की आपकी आएगी जीके, ठीक है, पच्चीस नंबर की आपकी जीके आएगी, पच्चीस नंबर की आपकी मैथ और दोस्तों साइंस आने वाली है। मैथ प्लस साइंस आपकी दोस्तों पच्चीस नंबर की आएगी, ठीक है। पच्चीस क्वेश्चन होंगे दोस्तों, जिसमें कि तेरह नंबर की मैथ आएगी, बारह नंबर की साइंस आएगी। पचास नंबर का पेपर होगा, ठीक है, पचास नंबर का पेपर है, पचासी क्वेश्चन होंगे दोस्तों और तीस मिनट आपको मिलेंगे अपने एग्जाम में, आधा घंटा दिया जाएगा नेवी एमआर के एग्जाम में। ये आपका एग्जाम पैटर्न हुआ, ठीक है। अब आगे बात कर लेते हैं एसएसआर की। दोस्तों यदि आप अग्निवीर एसएसआर के लिए अप्लाई करोगे तो सौ नंबर का पेपर आने वाला है आपका। ध्यानपूर्वक इस वीडियो को देखिए, सौ नंबर का पेपर आएगा, सौ क्वेश्चन होंगे, जिसमें कि दोस्तों पच्चीस नंबर की आपकी जीके आएगी, ठीक है, पच्चीस नंबर की जीके आएगी, पच्चीस नंबर की दोस्तों आपकी इंग्लिश आएगी और पच्चीस नंबर की दोस्तों आपका आएगा फिजिक्स, ठीक है, एंड पच्चीस नंबर का दोस्तों आपका आने वाला है मैथ। तो इतनी बात आप क्लियर समझ चुके हो। सौ नंबर का पेपर आएगा, पच्चीस नंबर की जीके आएगी, पच्चीस नंबर की इंग्लिश आएगी, पच्चीस नंबर की फिजिक्स आएगी और पच्चीस नंबर की दोस्तों आपकी मैथ आने वाली है। और बारहवीं क्लास का ये दोस्तों सिलेबस रहने वाला आपका एसएसआर का, ठीक है, और एमआर का सिलेबस रहेगा दोस्तों टेंथ क्लास का रहने वाला है। ये आपका एग्ज़ाम पैटर्न हुआ दोस्तों, जो आपको अपने एग्ज़ाम में दिया जाएगा स्टेज वन एग्ज़ाम में। इतनी बात आप समझ चुके हो अच्छी तरह से, ठीक है। तो स्टेज वन एग्ज़ाम में दोस्तों ये सब हो-, होने वाला है आपका और ऑनलाइन आपका एग्ज़ाम होने वाला है। एंड नेगेटिव मार्किंग आपके एग्जाम में होगी पॉइंट टू फाइव की, जीरो पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग आपके एग्जाम में होने वाली है। इसी के आधार पर मेरिट लगती है दोस्तों। मेरिट लिस्ट में आपका नाम होगा तो आपको स्टेज सेकंड एग्जाम के लिए बुलाया जाएगा। और स्टेज सेकंड एग्जाम में क्या-क्या होगा दोस्तों, आपका एक तो पीएफटी होने वाला है, ठीक है, एक आपका रिटन एग्जाम होगा, एक इनिशियल मेडिकल आपका होगा। ये फाइनल मेडिकल नहीं है दोस्तों, ये पासिंग मेडिकल है जो कि आपको क्वालिफाई करना होगा और इसी के बेस के आधार पर नंबर जोड़ेंगे। ये मेन दोस्तों स्टेज है, तो आपका फिजिकल होगा स्टेज सेकंड एग्जाम में और एक आपका रिटन एग्जाम होगा, ऑफलाइन आपका एग्जाम होगा दोस्तों इंडियन नेवी के सेंटर पर, ठीक है। एक आपका दोस्तों रिक्रूटमेंट मेडिकल आपका दोस्तों एग्जामिनेशन होगा। इतनी बात आप समझ चुके हो। और एक फाइनल मेडिकल होगा दोस्तों, वो I N S Chilka में होगा। जब आप अपना दोस्तों स्टेज सेकंड एग्जाम क्वालिफाई कर लोगे, पास कर लोगे, तो दोस्तों मेरिट लगेगी और यदि उस मेरिट में आपका नाम होता है, हर एक राज्य की अलग अलग कट ऑफ जाती है, हम आपको पहले समझा चुके हैं। यदि उस लिस्ट में आपका नाम होगा, जब आप अपना स्टेज सेकंड एग्जाम दे दोगे तो आपको I N S Chilka में बुलाया जाएगा दोस्तों। यहाँ पर आपका फाइनल मेडिकल होगा। I N S Chilka दोस्तों आपको जाना होगा फाइनल मेडिकल देने, और उसके बाद दोस्तों आपका ज्वाइनिंग लेटर आ जाएगा। जो आपने सपना देखा था इंडियन नेवी में जाने का, वो सपना पूरा होगा। कुल मिलाकर इतना सा प्रोसेस है, ठीक है। जब आप अपना दोस्तों फाइनल मेडिकल क्वालिफाई कर लोगे, ठीक, तो उसके बाद दोस्तों एक फाइनल लिस्ट जारी की जाएगी। जिन जिन लोगों का उसमें नाम होगा दोस्तों, सबका दोस्तों ज्वाइनिंग लेटर आ जाएगा दोस्तों, कॉल अप लेटर जारी कर दिया जाएगा और आप अपना ट्रेनिंग करने जाओगे और इंडियन नेवी ज्वाइन करोगे। कुल मिलाकर इतना सा प्रोसेस है दोस्तों, और उम्मीद करते हैं कि आप समझ गए होंगे। पहले आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होगा, टेस्ट होगा ऑनलाइन आपका, ठीक है, स्टेज वन एग्ज़ाम में, और आपके एग्ज़ाम में पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग होगी। जब आप इसको क्वालिफाई करोगे तब जाकर दोस्तों स्टेज सेकंड में जगह बना पाओगे, ठीक है। स्टेज सेकंड में आपका पीएफटी होगा, फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा, रिटन एग्जाम होगा, ऑफलाइन आपका एग्जाम होगा, इंडियन नेवी के सेंटर पर एक इनिशियल मेडिकल आपका होने वाला है, ठीक है। तो इसी के बेस के आधार पर मेरिट आएगी दोस्तों, और नंबर दोस्तों इसी से ही बनेंगे, तब जाकर आप इंडियन नेवी ज्वाइन कर पाओगे। और आपके फिजिकल में क्या क्या होगा हम आपको बता देते हैं, वन सेकेंड। जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, आपके फिजिकल में जो होगा 1600 मीटर रनिंग होगी, ठीक, एक दशमलव छः किलोमीटर रनिंग होगी, जो कि आपको साढ़े छः मिनट में क्वालिफाई करनी होगी, कंप्लीट करनी होगी यदि आप मेल हैं। और 20 उठक बैठक होगा यदि आप मेल हैं, 15 आपका पुशअप्स होगा और 15 ही आपका दोस्तों सिटअप्स होने वाला। ये केवल मेलों की बात कर रहे हैं हम, पुरुषों की। और यदि आप फीमेल हैं तो 1600 मीटर दौड़, एक दशमलव छः किलोमीटर रनिंग आपको कंप्लीट करनी है आठ मिनट में। पूरा टाइम आपको दिया जाएगा, ऐसा नहीं है कि आठ मिनट की जगह सात मिनट या पाँच मिनट आपको दिया जा रहा है। कंप्लीट आठ मिनट और साढ़े छः मिनट आपको दिया जाएगा रनिंग के लिए। इसके बाद बात कर लेते हैं, पंद्रह उठक बैठक आपका होगा और दस पुशअप्स आपका होगा और दोस्तों दस सिटअप्स आपका होगा। फीमेल में दोस्तों इस बार पुशअप्स ऐड कर दिया है, तो ध्यानपूर्वक आपको अपना फिजिकल देना होगा और अभी से आप अपने फिजिकल की तैयारी में लग जाइए। वक्त काफ़ी कम मिलेगा आपको दोस्तों, रिटन एग्जाम की तैयारी करते रहो और हम आपके लिए डॉक्यूमेंट को लेकर वीडियो बना देंगे दोस्तों, कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाने होंगे, किन किन डॉक्यूमेंट की आवश्यकता पड़ेगी। बस आप चैनल पर ऐसे ही बने रहना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना। तो तेरह मई से आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तेरह मई से दोस्तों ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करना होगा आपको। पाँच सौ पचास रुपये रजिस्ट्रेशन फॉर्म की फ़ीस है, विद आपको दोस्तों जीएसटी पे करना होगा अठारह परसेंट, मेल हो फीमेल हो। और हम आपको बता दें सत्ताईस मई इसकी लास्ट डेट है, ठीक है, अंतिम मौका है, तो उससे पहले पहले ज़रूर अप्लाई कर लेना। एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने के लिए कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, किस प्रकार अप्लाई करना होगा, वीडियो हम बनाते रहेंगे। बस आप चैनल पर ऐसे जुड़े रहना। और हमने आपके लिए टेलीग्राम ग्रुप बना दिया है, पल पल की जानकारी पाने के लिए, सभी ज़रूरी अपडेट पाने के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो टेलीग्राम पर जाओ, सर्च कर लेना Gee Study, आपके सामने अकाउंट आ जाएगा, ज्वाइन कर लेना, ठीक है। तो ऑलमोस्ट सभी जानकारी हमने आपको दे दिया दोस्तों। एग्जाम पैटर्न इस बार क्या रहने वाला है और Selection Process दोस्तों क्या है, ठीक है। दो पड़ाव आपके होंगे दोस्तों, एक तो स्टेज वन और स्टेज सेकंड एग्ज़ाम, ठीक है। ये दोनों ही आपको क्वालिफाई करने होंगे तब जाकर आपका सिलेक्शन होगा। स्टेज सेकंड एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लोगे, इसका मतलब ये नहीं है कि आपका दोस्तों फाइनल आपका सिलेक्शन हो गया, आप वर्दी ले पाओगे। दोस्तों एक फाइनल मेडिकल होगा आई चिल्का में जाकर, ठीक है। जब आप उसको क्वालिफाई करोगे तब जाकर दोस्तों आपका सिलेक्शन होगा, आप वर्दी ले पाओगे। जो आपने सपना देखा था इंडियन नेवी ज्वाइन करने का वो पूरा होगा। तो भाई लग जाओ तैयारी में, इस बार वर्दी लेनी है और सफ़ेद वर्दी दोस्तों कांधों पर होना चाहिए, वाइट वर्दी होना चाहिए, इस बार सिलेक्शन लेना है, ठीक है। ज्वाइन करनी है अग्निवीर एसएसआर और एमआर। सिलेक्शन सेकंड 2024 वाले बैच में दोस्तों हर हाल में चाहिए। एक दावेदारी पक्की कर लो दोस्तों, दसवीं पास हैं अप्लाई कर सकते हैं, बारहवीं पास हैं आप भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये जान लगा दो, दिन रात एक कर दो दोस्तों, वक्त आ चुका कुछ कर दिखाने का। मेल हो या फीमेल हो, लेकिन आप अनमेरिड होना चाहिए अप्लाई करने के लिए। तैयारी करो, दिन रात एक कर दो दोस्तों, ठीक है। इस बार सिलेक्शन लेना है और दोस्तों इंडियन नेवी ज्वाइन करना है आपको, ठीक है। ये मत सोचिए कि चार साल की भर्ती है इसमें हमारा क्या ही होगा। दोस्तों आपको सेवा देनी है, चार साल की हो या एक साल की हो, दस साल की हो या पचास साल की हो, ठीक है। तो आपको इंडियन नेवी ज्वाइन करना है। जो आपने सपना देखा था इंडियन नेवी ज्वाइन करने का, नौसेना में जाने का वक्त आ चुका है, आप कुछ कर दिखाने का दोस्तों। इस बार सिलेक्शन लेना है तो तैयारी करते रहो और कोई भी अपडेट आता है हम आपको बताते रहेंगे। बस आप चैनल पर ऐसे ही बने रहना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही था दोस्तों। अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया, लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करते जाना। जो भी आपका सवाल हो तो नीचे कमेंट कर देना और पल पल की जानकारी दोस्तों पाने के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो। Gee Study के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, टेलीग्राम पर जाओगे, सर्च करोगे Gee Study, आपके सामने अकाउंट आ जाएगा, ज्वाइन कर लेना, ठीक है। नहीं तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। ऑलमोस्ट सभी जानकारी हमने आपको दे दी है। जय हिंद, जय भारत।